सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब? Well I hope you all are fine. आज के इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Gauss law के बारे में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Gauss law क्या होता है, इसका जो एक्सप्रेशन है वो कैसे आता है, मीन्स हम Gauss law का प्रूव करेंगे। और हम क्या करेंगे, और हम जानेंगे कि Gauss law का एप्लीकेशन क्या क्या है, मीन्स कि इसे हम कब कब यूज़ करते हैं और कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं। तो चलिए आज का अपना वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो Gauss law क्या कहता है? Gauss law कहता है कि अगर आपके पास कोई close surface है और उसके अंदर अगर आपने Q amount of charge रख दिया है, तो इस charge की वजह से जो ये इलेक्ट्रिक जो फ्लक्स जो पास करेगा इस surface के थ्रू वो कितना होगा? तो flux equals one upon epsilon naught times the charge inside. तो Gauss law कहता है कि अगर आपके पास कोई एक close surface है और उसके अंदर अगर आपने Q amount of charge रख दिया है, तो इस charge की वजह से जो फ्लक्स पास करेगा इस surface के थ्रू वो किसके इक्वल होगा? वो इक्वल होगा one upon epsilon naught times the charge inside, मतलब कि ये इस surface के अंदर कितना charge रखा हुआ है। ठीक है, तो ये हमारा Gauss law होता है। तो एक बार इसका स्टेटमेंट देख लेते हैं। तो it states that the total electric flux through a closed surface is one upon epsilon naught times the total charge enclosed by the surface. तो चलो अब इसका प्रूफ देख लेते हैं। तो चलो सपोज करते हैं कि हमारे पास एक यहाँ पे पॉजिटिव charge है, एक आइसोलेटेड पॉजिटिव charge है। तो हमें बताना है कि इस charge की वजह से कितना फ्लक्स पास करेगा। तो सपोज करते हैं कि ये जो charge है वो एक गॉसियन स्फीयर से इंक्लोज्ड है, मतलब ये किसी एक गॉसियन स्फीयर के अंदर है। देखो, जब हमने पढ़ा था तो हम जानते हैं कि Gauss law कहाँ वैलिड होता है। तो अगर कोई closed surface हो, मतलब जो charge है वो, वो इंक्लोज होने चाहिए किसी close surface में, ठीक है। तो इसलिए हम ये सपोज करते हैं कि ये जो charge है वो किसी गॉसियन स्फीयर के अंदर इंक्लोज्ड है, मतलब किसी गॉसियन surface के अंदर है। और ये जो स्फीयर है इसकी रेडियस सपोज करते हैं कि वो कितनी है, तो वो है आर, ऐसा हम सपोज करते हैं। तो इस charge की वजह से कितना जो फ्लक्स पास करेगा वही हमें बताना है। तो अब तक हम लोगों ने क्या किया, तो अब तक हम लोग ये किए हैं कि हमारे पास एक कोई आइसोलेटेड पॉजिटिव charge है और वो इंक्लोज है किसी गॉसियन स्फीयर के अंदर, और उस स्फीयर की रेडियस कितनी है, तो वो है आर। ठीक है, देखो एक चीज़ पहले मैं बता दूं कि गॉसियन surface जो होता है वो एक्चुअल में कोई ऐसा नहीं होता है कि वो कोई एक surface होता है, वो बस एक हम इमेजिन करते हैं कि वो ऐसा कुछ होता है। अगर मैं बोलूँ कि हमारे पास एक गॉसियन क्यूब है या क्यूबाइड है, तो ऐसा नहीं है कि ये क्यूब है, गॉसियन क्यूब है ये, ऐसा नहीं है। गॉसियन क्यूब बस हम इमेजिन करते हैं कि हमारे पास एक कोई surface है जिसके अंदर charge इंक्लोज्ड है।
तो इसकी वजह से, इस charge की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, किसी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जो होगी, तो वो सपोज करते हैं कि इतनी होगी यहाँ पे, इस surface पे कितनी होगी, तो वो होगी सपोज करते हैं कि ई होगी, ठीक। और आप लोग ये जानते होंगे कि एरिया वेक्टर, एरिया जो होती है वो एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, और वो कैसी होती है, तो वो उस surface के परपेंडिकुलर होती है। <clears throat> और वो एरिया अगर मान लो सपोज करते हैं कि हमारे पास कोई एक ये surface है, ठीक है, तो इसका एरिया वेक्टर कैसे होगा, तो इसका एरिया वेक्टर ऐसे बाहर की डायरेक्शन में होगा, इस surface के परपेंडिकुलर होगा प्लस ऐसे बाहर आता हुआ होगा। इस surface पे ये 90 डिग्री बनाएगा, इस surface के 90 डिग्री बनाएगा प्लस इससे, इस surface के बाहर आता होगा। अगर मान लो सपोज करते हैं कि हमारे पास यही एक बॉक्स है और इससे कितना, इसका जो एरिया वेक्टर होगा, इस, इस surface का जो एरिया वेक्टर होगा तो वो कैसा होगा, वो ऐसे बाहर आता हुआ होगा। सपोज करते हैं कि ये जो मार्कर है इसका, वो इसका एरिया वेक्टर है, तो वो कैसा होगा, तो ऐसे बाहर की डायरेक्शन में होगा। और इनसाइड भी होगा, तो इनसाइड अगर हमारे देखो, तो अगर हमारे पास कोई close surface है तो हम इनसाइड वाला नहीं लेते हैं, सिर्फ हम बाहर वाला ही लेते हैं। तो इसका जो एरिया वेक्टर होगा, ये जो हमारे पास surface है, इसका एरिया वेक्टर कैसा होगा, आउटवर्ड नॉर्मल, मतलब कि इस surface पे ऐसे परपेंडिकुलर होगा और आउट, आउटवर्ड होगा। तो हम सपोज करते हैं कि ये जो छोटा सा पोर्शन है इसका एरिया वेक्टर है ये, तो इसको सपोज करते हैं कि ये है ds, ठीक है। तो ये इस सर, इस छोटे से जो, ये जो छोटा सा एरिया है, इसका जो एरिया वेक्टर होगा वो कितना होगा, ds होगा, और वो बाहर के डायरेक्शन में होगा। और इस छोटे से एरिया की, एरिया में से जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगी इस surface पे वो कितनी होगी, तो हमने सपोज किया कि वो ई होगी। तो electric field intensity at the surface of Gauss, at Gaussian surface कितना हो जाएगा, तो वो हो जाएगा हमारा E equals one upon four pi epsilon naught into charge upon R square. मतलब कि ये जो डिस्टेंस है इस charge से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो कितनी है, तो वो है आर, तो आर का स्क्वायर हो जाएगा। और हम जानते हैं और जो electric flux इस छोटे से एरिया की वजह से पास होगा तो वो कितना हो जाएगा, तो सपोज करते हैं, सपोज नहीं, ऐसे द, the flux या the electric flux, electric flux through small area ds equals कितना हो जाएगा, तो फ्लक्स होता है हम जानते हैं वो होता है E dot ds।
मतलब कि अगर हमें फ्लक्स निकालना होता है तो वो क्या होता है कि उस पॉइंट पे या उस जगह पे कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है, उसका डॉट, डॉट प्रोडक्ट किससे, उसके एरिया से। तो ये हमारा हो गया इस छोटे से जो एरिया है इससे जो फ्लक्स पास करेगा वो कितना होगा, तो वो होगा हमारा ई डॉट डी एस। इसे सपोज कर लेते हैं कि ये हमारा इक्वेशन वन है और ये हमारा इक्वेशन टू है। तो flux equals E dot D S. तो इस छोटे से एरिया से जो फ्लक्स पास करेगा वो कितना होगा, वो होगा ई डॉट डी एस। अभी इसे हम इक्वेशंस नहीं सपोज करते हैं, ठीक है। तो इस छोटे से एरिया की वजह से छोटा सा फ्लक्स होगा। तो छोटे से, अ, कोई भी अगर क्वांटिटी बहुत स्मॉल है तो उसको हम किससे शो करते हैं, तो डी और वो जो क्वांटिटी है उससे, ठीक है। तो इस छोटे से एरिया की वजह से ये फ्लक्स आया। और ये क्या हो जाएगा, अगर इसे हम, अ, ये डॉट प्रोडक्ट है तो अगर इसे हम लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, E D S cos theta, ठीक है। तो अगर हम इसे वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो ऐसे लिखते हैं, और अगर इसे हम मैग्नीट्यूड वाइज लिखेंगे तो ये ऐसे लिखते हैं हम इसे। अब ये थीटा क्या है, तो theta is angle, theta is angle between E and D S. तो अब आप यहाँ से देख के मुझे बताइए कि ई और डी एस के बीच का जो एंगल है वो कितना है, तो वो हो जाएगा हमारे यहाँ पे थीटा इक्वल्स जीरो डिग्री हो जाएगा, क्योंकि ये जो है जो एरिया वेक्टर है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी है वो कितना है, वो पैरेलल है। तो पैरेलल के लिए जो एंगल हो जाता है वो हो जाता है हमारा जीरो डिग्री। तो इसे हम और क्या लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा E dot D S, sorry dot नहीं रहेगा, ई डी एस हो जाएगा। चलो एक, अ, मैं लिख देता हूँ कॉस, अ, कॉस जीरो डिग्री। तो कॉस जीरो डिग्री की वैल्यू होती है वन, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ई डी एस। छोटा सा फ्लक्स कित-, अ, इस जो छोटा सा फ्लक्स है वो हो गया E dot, uh, sorry, E D S हो गया। तो इस छोटे की, इस छोटे से एरिया की वजह से हमने फ्लक्स निकाल लिया है, लेकिन हमें क्या करना है, हमें ये जानना है कि इस पूरे जो स्फीयर का जो ये surface है उससे कितना फ्लक्स पास करेगा। तो हम, हमने छोटा सा फ्लक्स निकाल लिया है, तो अब बड़े पूरे फ्लक्स के लिए क्या करेंगे, तो हम इसे इंटीग्रेट कर देंगे। तो टोटल फ्लक्स हो जाएगा हमारा, अ, जो टोटल फ्लक्स होगा वो होगा इंटीग्रेशन ऑफ डी फाई। तो अगर हम इसे लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, फ्लक्स इक्वल्स ये integration of E D S. अब मैं इसे इरेज कर देता हूँ और आपको फिर से लिख के बताता हूँ।
तो ये जो देखो हम हमारा जो फ्लक्स आया था वो कितना है, total flux equals integration of E D S. अब क्योंकि ई तो वेरिएबल है नहीं, वो कांस्टेंट है, तो वो इंटीग्रेशन के बाहर आ जाएगा। तो ये हो जाएगा E integration of D S. अब डी एस क्या है, वो छोटी सी एरिया है, तो अगर हम उसे इंटीग्रेट करेंगे तो ये मतलब हो जाएगा इसका कि ये जो, अ, स्फीयर है उस पूरे स्फीयर की हमें एरिया चाहिए। तो ए, surface area of sphere क्या होता है, वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर. ये तुमने पढ़ा है नाइन्थ या टेंथ में मैथ्स में, ये तुम जानते हो कि surface area of sphere क्या होता है, वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर. तो जब हम इसे इंटीग्रेट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, E into four pi R square. अगर मैं इसे तुम्हें ऐसे दिखाऊं तो देखो हमने क्या निकाला है यहाँ पे, इस छोटे से, अ, इस छोटे से एरिया की वजह से फ्लक्स कितना पास करेगा, तो वो हमने निकाला है। तो उस सपोज करते हैं कि ये जो यहाँ पे जो पॉइंट है, यह ये जो छोटी सी एरिया है, तो इससे कितना फ्लक्स पास कर रहा है, तो हम सपो-, अ, वो होगा डी फाई। तो हमें जब पूरा, अ, पूरे एरिया की वजह से हमें जो फ्लक्स निकालना रहेगा तो हम क्या करेंगे, इस पूरे, अ, जो surface है, ये जो ये छोटी सी जो एरिया है उसे इंटीग्रेट कर देंगे। तो इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आ जाएगा, इस सर्फ ये जो सॉलिड है उसकी पूरी एरिया आ जाएगी। तो इस surface का जो, अ, ये जो स्फीयर है इसका जो surface area आएगा वो कितना आएगा, वो होगा फोर पाई आर स्क्वायर. तो ये जो D, अ, integration of D S है उसकी वैल्यू हो जाएगी फोर पाई आर स्क्वायर. ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ये फ्लक्स, ये जो है हमारा टोटल फ्लक्स हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं, यहाँ से जो ई की वैल्यू है, जो इक्वेशन फर्स्ट है हमारा, वहाँ से जो ई की वैल्यू है one upon four pi epsilon naught into Q upon R square, तो अब हम यहाँ पे इसकी वैल्यू पुट कर देंगे। तो ये क्या हो जाएगा, flux equals one upon four pi epsilon naught times Q upon R square. ये तो हो गया हमारे ई की वैल्यू, और ये फोर पाई आर स्क्वायर हम यहाँ पे इसको लिख देंगे फोर पाई आर स्क्वायर. अब क्या करेंगे, अब ये देखो फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो जाएगा और यहाँ हमारे जो आर स्क्वायर है उससे आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। तो जो हमारा फ्लक्स आएगा वो क्या आएगा, वो होगा हमारा वन अपॉन epsilon not, यहाँ पे बस बचा हमारा one upon epsilon naught times या multiply by the charge inside. ठीक है, तो ये हमारा हो गया फ्लक्स। जो टोटल electric flux होगा इस surface के थ्रू वो कितना होगा, वो होगा one upon epsilon naught times the charge enclosed या तो the charge inside. तो ये हमारा हो गया Gauss law का prove.
एक बार मैं फिर से आपको बता ले बता देता हूँ कि हमने क्या क्या किया है। तो सबसे पहले हमें हमें एक जो charge है आइसोलेटेड पॉजिटिव charge है, उसकी वजह से कितना फ्लक्स पास होगा हमें वो निकालना था। तो हम इसे सपोज करते हैं कि ये गॉसियन स्फीयर के अंदर इंक्लोज है और ये जो surface है, गॉसियन surface जो है, उसकी रेडियस जो है वो है आर। तो इस charge की वजह से इस पॉइंट पे, इस गॉसियन surface पे ये जो छोटी सी एरिया है उस पर कितनी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगी, तो वो हमने सपोज किया ई होगी। और ये जो इस ये जो छोटी सी एरिया है इसका एरिया वेक्टर कैसा होगा, तो वो होगा outward normal to the surface. तो ये हो गया हमारा ds। और इन दोनों के बीच का जो एंगल है वो कैसा है, वो कितना है, तो वो जीरो डिग्री है क्योंकि ये दोनों पैरेलल हैं। फिर उसके बाद हमने क्या किया, हमने इस छोटे से एरिया से कितना फ्लक्स पास करेगा हमने वो निकाला। फिर हम उसके बाद क्या किए, हम ये जो छोटी सी एरिया है उस उससे कितना जो फ्लक्स पास कर रहा है उसे हम पूरा इंटीग्रेट कर दिए। तो इंटीग्रेट करने के बाद हमारा क्या आ गया, तो इंटीग्रेट हमने ऐसे किया इसको, तो ये जो ds को इंटीग्रेट जब करेंगे तो वो हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर. फिर हमने यहाँ से इस इक्वेशन से ई की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दिया। फिर क्या हो गया, फोर पाई से four pi cancel, R square से आर स्क्वायर कैंसिल, और इसके बाद जो हमारा फ्लक्स आ गया वो हो गया हमारा one upon epsilon naught times the charge enclosed. तो ये था Gauss law का प्रूफ। तो चलो दो तीन क्वेश्चन देख लेते हैं Gauss law का जो क्वेश्चन होता है, क्वेश्चन कैसे कैसे बनते हैं। तो हमें फ्लक्स फाइंड करना है। तो यहाँ पे एक हमें क्यूब या क्यूबाइड क्यूब दे दिया गया है जिसके सेंटर पे हमने Q charge रखा है। तो हमें ये बताना है कि जो क्यूब है इससे कितना फ्लक्स पास करेगा। तो अभी अभी हमने क्या पढ़ा है कि flux equals one upon epsilon naught times the charge enclosed. तो यहाँ पे कितना charge है, तो वह है Q। तो वो Q amount of charge हमारा जो फ्लक्स आ जाएगा उसकी वजह से वो होगा one upon epsilon naught times the charge inside. तो ये जो हमारा था ये पहला सोल्यूशन था। अब हमें बताना है, अब यही सेम क्वेश्चन है लेकिन अब क्या कर दिया है, तो अब ये पूछ रहा है कि ये, ये जो charge है इसकी वजह से ये वाला जो पोर्शन है, ये जो एक फेस है उससे कितना जो फ्लक्स है वो पास करेगा। मतलब ये क्या कह रहा है कि सपोज ये हमारे पास एक क्यूब है और इसके अंदर हमने एक क्यू, Q charge रख दिया है, तो इस एक, ये जो एक surface है, ये जो एक फेस है, इससे कितना फ्लक्स पास होगा, तो हमें ये बताना है। ठीक, तो टोटल फ्लक्स अगर हमें निका अगर हम निकालते हैं कि इस charge की वजह से इस पूरे क्यूब से कितना फ्लक्स पास करेगा, तो वो हो जाएगा One upon epsilon naught times the charge inside. लेकिन अब हमें क्या करना है, हमें इस एक फेस की वजह से बताना है। तो क्या कर देंगे हम, ये टोटल फ्लक्स है तो इसमें क्या कर देंगे हम, टोटल फेस से डिवाइड कर देंगे। तो कितने फेस होते हैं, तो देखो एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, तो टोटल सिक्स फेसेस होते हैं किसी भी क्यूब के। तो इसे हम क्या करेंगे, सिक्स से डिवाइड कर देंगे, तो ये हो जाएगा हमारा सिक्स से जब डिवाइड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, flux equals one upon six epsilon naught into Q. तो हमारा इस ये जो surface है, ये, ये जो फेस है उससे कितना फ्लक्स पास करेगा, तो ये होगा one upon six epsilon naught times Q. ये हमारा हो गया सेकंड का सोल्यूशन। अब हमें क्या करना है, तो अब हमें कोई एक ऐसा दिया हुआ है कि ये एक कोई surface है और इसके अंदर हमने, अ, टू, अ, टू क्यू charge रखा है और माइनस क्यू charge रखा है। तो हमने पढ़ा था जब Gauss law, तो मैंने आपको डिफिनीशन में ये बोला था the total charge inside any close surface. तो ये जब टोटल charge होगा तो ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा, अगर हम करेंगे तो two coulomb two Q plus minus Q, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा क्यू। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा net charge. Net charge हमारा या जो टोटल charge है वो कितना आ गया, तो वो होगा सिर्फ क्यू। अब इस surface की वजह से, अ, इस surface से कितना फ्लक्स पास होगा, तो वो होगा, वो होगा one upon epsilon naught times the charge, the total net charge inside the surface. तो वो कितना हो जाएगा, तो वो है हमारा क्यू। ठीक है, तो ये हमारा जो तीसरा क्वेश्चन था उसका ये सोल्यूशन और ये आंसर हो गया। तो मुझे उम्मीद है कि आपको, अ, जो क्वेश्चन है वो समझ में आया होगा और आपको ये एक आइडिया मिल गया होगा कि Gauss law से कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये जो वीडियो है वो पसंद आई होगी, और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then, believe it, achieve it.